हेलो दोस्तों मैं आपका दोस्त फिर से आजीर मुखल सेंग फोकिश इंट्रिट्यूट ऑफ म्योजिक से यह क्याल चाल आप लोगों के अच्छा गाइस जो मैंने आपको पीछली वीडियो में बताया था माइक्रोफोन ऐसे सेरिस के बारे में वह आपने देखी है अगर नह काफी अच्छा मैने समझा है कि आप उसके बारे में अच्छे से बखुबी जान सके तो इस यह मैंने सीरीज अप कंप्लिट हो चुकी है अगर उसमें भी आपको कोई कोई कोईश्यना अंसर्स है उसमें कोई आपको प्रोब्लम है तो आप मेंने को कमेंट वोक्स में बताक क्रैक करते हैं विएश्टी प्लगिंस को या कहीं से लेते हैं तो वह आपको जरुवत नहीं होगी क्यों क्योंकि मैं आज ला रहा हूं आपके लिए फाइफ तो प्लगिंस और बीट मेंगर यह टोटली फ्री है आप इसको यूज करेंगे तो आपका प्रड़क्शन लेवल म्यूजिक का एक अच्छे लेवल पर चला जाएगा और यह बहुत अच्छा साउंड करती है इसको परस्नली मैंने भी यूज किया है तो आज हम जुरूर इसक सब्सक्राइब करते हैं तो यह जो हमारा पहला है वह है ड्रम प्रो बाई स्टूडियो लिंग्ड इसका जो वर्च्वल ड्रम मशीन है यह काफी अच्छी है और इसको मैं आपको दिखा रहा हूं यह वेबसाइट है इनकी जिस पर आप जाकर डाउनलोड कर सकते हैं यह र ड्रम मशीन है ड्रण प्रो यह बहुत फी अच्छी ड्रम मशीन है क्योंकि यह आपको फ्री आती है जो कि आपके 20 linguyas की इसके साथ आपको जो मिलते हैं और आप उसका यूर्ज कर सकते है और इसके साथ जो क्लासिक ड्रम मशीन सांड है जैसे कि आपने सुना होगा तो रोल ड्रम प्रो की सबसे बड़ी खासियत वो यह है कि यह आपको जैसे मैंने बदाया आपको 32 और 64 bit पे compatible है PC और Mac दोनों में और जो इसका जो इंटरफेस है जो आप ये इंटरफेस देख रहे हैं इस इंटरफेस में आपको सबसे बड़िया जो चीज है इसके अंदर वो आपको 12 पैट्स मिल रहे हैं ये पैट्स मैं आपको दिखा रहा हूँ जो कि इसका स्क्रीन शोट है आपका ड्रम प्रो का उसी के थ्रू तो ये इसके अंदर आपको 12 पैट्स आपको मिल रहे हैं और सबसे बहुत जो खास है इसके अंदर वो ये है कि आपको इसके साथ साथ जो है वो स्लाइडर्स मिल रहे हैं स्लाइडर्स ये स्लाइडर्स है जैसे आप देख रहे हैं ये जिसमें वोलियूम और पैन आपको अलग से अड्जेस्ट करने के लिए दे रखा है इंडवीज्वली तो गाइस आप इसको जो डर्म प्रो है आपका इसको यूज करें बिल्कुल फ्री है और आपके प्रडेक्शन में यह काफी हैल्फुल रहेगा तो गाइस यह आप मैंने जो पहला पता है आपको वो है डर्म प्रो बाइ स्टूडियो लिंक अब हम चलेंगे सेकिंड वन में है जो कि यह है कैसेट ड्रम्स बाइडरूम प्रोडूसर ब्लोग तो यह जो गाइस अब मैं इस पे आ चुका हूँ यह है आपका कैसेट ड्रम्स का जो काफी अच्छा है टोटल फ्री है जो कि यह है एक पॉपलर बेश्ट कैसेट जो कि 606, 808 और 909 यह डर्म सेंपल पैक्स है काफी पॉपलर था यह कैसेट ड्रम्स का तो और यह गाइस यह भी कंपाटिबल है आपके PC और Mac में दोनों बिट पे यह सपोर्ट करता है लाइक 32 और 64 आप गाइस मैं इसकी कुछ खासियत आपको बता देता हूँ जो कि feature wise यह काफी बहुत ही अच्छा है जैसे इस plugin के साथ आपको मिलेंगे 3 drum kits like clean warm and hot यह इसके साथ आपको मिल रहे है जैसा आप यह देख रहे है मैं आपको दिखा रहा हूँ इनकी screen short के accordingly और काफी बिहेद खास इसमें sounds ह है जो कि आपके production को काफी अच्छे से वर्क करेंगे यह मैं आपको screen short दिखा रहा हूँ जो कि यह cassette 606 cassette 808 and 909 तो यह तीनों ही एक ही plugin में है काफी clean और user interface इसका है और आप इसको access कर सकते है volume के साथ और parameter जो कि आपको हर drum hit के साथ आपको दिया हुआ है तो guys इसको भी आप use क करें आपके production को काफी अच्छा help करेगी यह जो है मैं personally इसको use करता हूं और यह बहुत ही अच्छी plugin है जो की एक free है totally free of cost है तो इसको आप use कर सकते अपने song में जैसे भी आपको requirement हो आप guys मैं आपको एक जो हमारा जो third one है वो है बैज मुद्राबाय डिश्टो कोर तो यह जो guys हमारे पास यह जो third plugins है इसके बारे मैं बताना चाहूंगा यह एक bass और kick का synthesizer है यह एक bass और kick का synthesizer है और यह जो उन producers के लिए है जो की hard electronic music बनाते है लाइक hardcore हो गया जैसे आपका drum and bass हो गया double steps हो गया अप tempo यह उनके लिए काफी ही अच्छी plugin है यह जैसे मैं आपको इसका user interface दिखा रहा हूं जो GUI है जो कि आप देख पा रहे है इसका screenshot है और यह मैंने जैसे आपको बताया यह एक kick और bass का synthesizer है तो इसके अंदर आपको जो 127 आपको factory preset वो आपको मिल जाते 127 जो मैं आपको बता रहा हूं जैसे की powerful kick, bass और synth के sound के साथ तो यह गाईस बहुत ही अच्छी है क्योंकि यह एक तरीके का synthesizer है और इसमें 8 filters है जो कि आपको control करने के लिए cutoff और resonance को भी आप जैसे आप देख पारें इसके उसमें और इसमें जो यह वाला जो plugin है basically यह synthesizer है तो आप इसमें अपना जो kick है या tone है उसकी presets की तो उसका आप sound को modulate कर सकते है राइट यार मैंने जो आपको टो फ्री जो बीट मेंकर बदाए है यह आपको काफी helpful करें और भी मेरे पास ऐसे है तो पहले आप इनको try करें अगर इनमें आपको कोई doubt है या हो है तो आप मेंको कमेंट स्पोक्स पे जरूर बदाएगी इसमें आपको क्या प् इसको सब्सक्राइब करें तो आप उनको मैं बताने के लिए पहले आप इनको try करें अगर इन से आपको काम नहीं बन भारा रहा है तो मैं फिर उन्स को आपको बताऊंगा तो मेरे पास तो काफी कुछ है तो आप बस इनको try करें और यह भी आपको काफी helpful रहेंगे क्योंक करेंगों यह एक विगनर के लिए बहुत ही इपोड़न होता है कि उसको sound चाहिए प्रिसेट्स चाहिए अपलगिन चाहिए बट यूट्यू स्चिनेरियो को अफोर्ड नहीं कर पाते हैं और किसी कारण वो उस चीज को नहीं ले पाते हैं तो फिर वो इदर उदर से को अब करें बट चैनल को श्यार करें और जड़ कोशिश करें जिनको जरूर्वत है तो जैसा भी है यह आपके सामने है और भी मैं वीडियो आपके लिए लिए करा हूंगा तो प्रैक्टिस करें वंगाने बनाते रहें पुछ रहें थैंक्यू